हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका YouTube channel study with tiger. दोस्तों, यदि आप इस चैनल पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। तो हम इस समय संविधान संविधान की क्लासेस चला रहे हैं, ठीक है। संविधान में 20-20 प्रश्न का मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो अपलोड हो चुकी है तीन पार्ट में, और इसका मैं लगभग 200 क्वेश्चन मतलब 10 पार्ट में लेके आऊँगा, ठीक है। तो आपको पर डे एक वीडियो आपको यहाँ से मिलती रहेगी और इसमें प्रैक्टिस करिए। और इसमें जो भी क्वेश्चन है वो सारे एग्ज़ाम में आए हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सेट बनाया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रैक्टिस करिए और अपना देखिए कि आपका कितना क्वेश्चन 20 में कितने सही हो रहे हैं, ठीक है। और ये लगभग मैं दो क्वेश्चन का सेट दे रहा हूँ आपको, और ये आप पूरा कंठस्थ कर लीजिए, इसमें से एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटना चाहिए, क्योंकि इसमें से आपका छूटा तो फिर आपका मान के चले कि पढ़ाई बहुत अधूरी रह जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा, ये 200 क्वेश्चन बिल्कुल आप छोड़िएगा नहीं, ठीक है। तो आइए देखते हैं, और हमारा Telegram chanal ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। हम Telegram chanal, ये मेरा Telegram chanal है, इसको आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो आइए हम देखते हैं।
तो आइए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। संसद की लोक लेखा समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है, किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? ऑप्शन है लोकसभा के अध्यक्ष, भारत के प्रधानमंत्री द्वारा, भारत के राष्ट्रपति द्वारा, राज्यसभा के अध्यक्ष द्वारा। तो पाँच सेकंड का आपको मैं टाइम दूंगा, ठीक है, और आपको ऑप्शन कमेंट बॉक्स में आंसर इसका देना है, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा, ठीक है। तो संसद की लोक लेखा समिति का अध्यक्ष जो नियुक्त किया जाता है लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा नियुक्त किया जाता है, ठीक है। भारतीय संघ में नए राज्य की स्वीकृति कौन देता है? राष्ट्रपति, उच्च न्यायालय, प्रधानमंत्री, संसद। तो यहाँ पे आंसर जो होगा वो होगा संसद, ठीक है। भारतीय संघ में नए राज्य की स्वीकृति संसद देता है, ठीक है। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? के एस हेगड़े, हुकुम सिंह, गणेश वासुदेव मावलंकर, नीलम संजीव रेड्डी। तो यहाँ पे थे गणेश वासुदेव मावलंकर, ठीक है। ये आप नोट कर लीजिएगा, ये फर्स्ट वाला जो ज़रूर याद कर लीजिएगा। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो गणेश वासुदेव मावलंकर थे, ठीक है।
केंद्रीय मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? केवल राज्यसभा में, केवल लोकसभा में, लोकसभा तथा राज्यसभा दोनों में, राज्यों की विधानसभाओं में। तो केंद्रीय मंत्रिपरिषद के विरुद्ध, तो केंद्रीय मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जाएगा, ठीक है। ऑप्शन सेकंड सही है, ठीक है। भारत के संविधान की कौन सी अनुसूची राज्यसभा में सीटों के बंटवारे का निर्धारण करती है? तीसरी अनुसूची, चौथी अनुसूची, पांचवी अनुसूची, छठवीं अनुसूची। बताइए कौन सा होगा इसमें? तो इसमें होगा चौथी अनुसूची, ठीक है। चौथी अनुसूची जो है भारत के संविधान की कौन सी अनुसूची राज्यसभा में सीटों के बंटवारे का निर्धारण करती है? तो चौथी अनुसूची, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति के पद को भरने के लिए निर्वाचन का आयोजन निम्नलिखित में से कौन करता है? भारत का उपराष्ट्रपति, भारत का निर्वाचन आयोग, भारत के मुख्य न्यायमूर्ति, भारत के अटॉर्नी जनरल। तो यहाँ पे जो होगा भारत का निर्वाचन आयोग ही राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति सबका चुनाव कराता है, ठीक है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति से संबंधित चुनाव विवादों का निपटारा करने का अधिकार उच्चतम न्यायालय को है। यह उसका है, क्या है? बहुमुखी अधिकार, पुनर्वादित अधिकार, परामर्शी अधिकार या मौलिक अधिकार। तो ये है उसका मौलिक अधिकार है, ठीक है। ऑप्शन फोर मौलिक अधिकार। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे प्रस्तुत करता है? लोकसभा अध्यक्ष, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है, ठीक है। और उपराष्ट्रपति किसको देगा? उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को देगा, ठीक है। यदि राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहे तो वह अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करेगा? देखिए वही क्वेश्चन दोबारा रिपीट कर दिया गया है, तो उपराष्ट्रपति को।
भारतीय संघ के राष्ट्रपति के पास वही संवैधानिक अधिकार है जो ब्रिटिश राजा के पास है, यूएसए के राष्ट्रपति के पास है, पाकिस्तान के राष्ट्रपति के पास है या फ्रांस के राष्ट्रपति के पास है। तो ये ब्रिटिश राजा के पास जो अधिकार है, ब्रिटिश में जो राजा के पास अधिकार है वो यहाँ के राष्ट्रपति के पास अधिकार है, ठीक है। संसद के दोनों सदनों के बीच गतिरोध की स्थिति में संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्य, राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, उपराष्ट्रपति। तो यहाँ पे जो होगा लोकसभा अध्यक्ष होगा, ठीक है। भारत का राष्ट्रपति अपने पद पर पुनर्निर्वाचन के लिए कितनी बार खड़ा हो सकता है? एक बार, दो बार, तीन बार, जितनी बार चाहे। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो जितनी बार चाहे वो खड़ा हो सकता है पुनर्निर्वाचन के लिए। भारत के राष्ट्रपति के पास आपात अधिकार है चार प्रकार के, दो प्रकार के, पांच प्रकार के, तीन प्रकार के। तो आपात जो है वो तीन प्रकार के, इमरजेंसी, ठीक है, तीन प्रकार की आपात उपबंध है। भारत में किस प्रकार की आपात स्थिति सब अभी तक केवल एक बार लागू की गई है? आंतरिक आपात स्थिति, राज्य आपात स्थिति, बाह्य आपात, वित्तीय आपात। तो हमारे पास तीन है, एक आंतरिक है, बाह्य और वित्तीय है, ठीक है। तो यहाँ पे जो होगा आंतरिक आपात स्थिति जो है वो एक बार लागू किया जा चुका है, ठीक है। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचन मंडल में कौन सम्मिलित हैं? चयनित सांसद और चयनित विधायक, केवल सांसद, वयस्क मताधिकार द्वारा, केवल विधायकों द्वारा। तो इसमें होगा चयनित सांसद और चयनित विधायक। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल में कौन सम्मिलित होता है? तो इसमें देखिए चयनित सांसद होते हैं, विधायक होते हैं और राज्यसभा में निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के निर्वाचित शब्द का मनोनीत सदस्य इसमें भाग नहीं लेते हैं, ठीक है।
किस वर्ष आंतरिक अशांति के आधार पर आपातकाल की घोषणा की गई थी? तो आपातकाल कब लगा था? उन्नीस सौ बासठ में, पैंसठ में, इकहत्तर में या पचहत्तर में, बताइए। तो 1975 में, ठीक है, इमरजेंसी लगाया गया था। राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा को संसद का अनुमोदन कितने माह में मिलना चाहिए? एक, दो, तीन, छः, एक माह। संविधान के उल्लंघन के लिए राष्ट्रपति के विरुद्ध अभियोग कार्यवाही किसमें शुरू की जा सकती है? उच्चतम न्यायालय, राज्यसभा, संसद के किसी भी सदन में, लोकसभा में। तो यहाँ होगा किसी भी सदन में, चाहे वो राज्यसभा हो चाहे लोकसभा हो, ठीक है, किसी भी सदन में इसकी कार्यवाही हो सकती है शुरू, ठीक है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में कोई विवाद उच्चतम न्यायालय में फाइल किए जाएं, निर्वाचन आयोग को भेजा जाए, उच्चतम न्यायालय में फाइल किया जा सकता है या उच्चतम न्यायालय में अवश्य फाइल किया जाना चाहिए। तो यह उच्चतम न्यायालय में अवश्य फाइल किया जाना चाहिए, ठीक है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में कोई विवाद है। आज का लास्ट क्वेश्चन है, भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है संसद के सदस्यों द्वारा, राज्यसभा के सदस्यों द्वारा, संसद के निर्वाचित सदस्यों द्वारा, संसद और राज्य विधानमंडलों के सदस्यों द्वारा। तो यहाँ पे होगा संसद के सदस्यों द्वारा, ठीक है। भारत के उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है, ठीक है, तो वो संसद के सदस्यों द्वारा होता है। उसमें मनोनीत भी होते हैं और निर्वाचित भी होंगे, ठीक है। केवल राज्यसभा और लोकसभा दो ही इसमें देते हैं। तो उपराष्ट्रपति में विधानसभा, ठीक है, विधानसभा के भी सदस्य देते हैं, तो वो सब निर्वाचित सदस्य देंगे, ठीक है, मनोनीत एक भी नहीं देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। यदि ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलता रहे। Thank you friends for watching my video. जय हिंद, जय भारत।